अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो भाई बहुत दिन से ना वाईटी के ऊपर कुछ चल रहा है, जैसे न्यूट्रल, हेटर, सपोर्टर, इन सब चीज़ों को लेके कुछ चल रहा है। अच्छा, कल एक बंदी ने, जिसको मैं अप्रिशिएट करूँगी, आप लोग समझ ही गए होंगे मैं किसकी बात कर रही हूँ, उसने बहुत अच्छे पॉइंट रखी, बहुत अच्छा सवाल उठाई sj के ऊपर, ठीक है। और sj का कोई जवाब नहीं था सिवाय इसके कि मैं उसके ऊपर वीडियो बनाती हूँ, मैं उसके ऊपर रिएक्शन देती हूँ पिटारा के ऊपर। उसके ऊपर सवाल ये उठा कि जब पिटारा की बारी आती है, उसके ऊपर बात करने की बारी आती है, तो तुम मुद्दे को क्यों घुमा देती हो? तुम डायरेक्ट सलमा पे या नैना के ऊपर मुद्दा लेके चली जाती हो, तुम बात नहीं करने देती हो। तो उसने बोली ये नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तो उसके ऊपर भी बहुत सारी बातें करती हूँ, मैं उसके ऊपर पूरा पूरा पॉइंट रखती हूँ। तो नहीं, वो जो बोली है ना बंदी ने, वो एकदम हंड्रेड परसेंट सही बोली है, बल्कि एक सौ एक टका उसने सही बोली है। जब भी बात पिटारा की आती है ना, तो तुम बोलती हो छोड़ दो, तुम उसके चाटू को भी प्रोटेक्ट करती हो, तुम उसको भी प्रोटेक्ट करती हो, और वो साफ नज़र आता है। ठीक हो गया। और ये बात मैंने अपनी लाइफ में भी बता चुकी हूँ, बल्कि मैं बात करते ही रहती हूँ इसके ऊपर। अब ये वो दिन, अ, पिटारा को धो रही थी, इनडायरेक्टली ये बोल क्या रही थी, अब एक बात बताती हूँ मैं। चले, अभी थोड़े दिन पहले इसका और जरदा का जो भी चल रहा था, जरदा अभी भी इन लोगों के ऊपर वीडियो बना रही है, तो जरदा ने इसके ऊपर कोई वीडियो बनाई जिसके वजह से ये आके पैनल पे जरदा को धोना शुरू कर दी। लेकिन ये बोल क्या क्या बोल बोल के धो रही थी ना, वो आप लोग जाके सुनो। वो सलमा की सपोर्टर बोल बोल के धो रही थी, जरदा को सलमा की सपोर्टर बोल बोल के धो रही थी। बोल रही थी उसको स्क्रिप्ट मिली है, वो उसको चाटती है, बड़ी बाजी बड़ी बाजी करके। बड़ी बाजी किसको बोलते हैं लोग? सलमा को बोलते हैं ना। बड़ी बाजी बोल के धोने की ज़रूरत थी? वो तो है ही नहीं, पिटारा की सपोर्टर है वो। तो मतलब कि ये हर चीज़ में सिर्फ और सिर्फ सलमा को घसीटती है। भाई खुल के बोल दे मैं सलमा हेटर हूँ, न्यूट्रल क्यों बोलती है अपने आप को? जब फसादन की बात आई, फसादन के ऊपर लोगों ने सवाल करना शुरू किए, मैं तो पहले दिन से ही कर रही थी। जब उसने धोखा दी, सबको नजर आया कि ये पिटारा के अगेंस्ट कभी भी नहीं जा सकती है, और ये पिटारा के अगेंस्ट जाना तो दूर की बात है, ये उसको सपोर्ट कर रही है। तो लोगों ने बोले कि हम इसको ना सपोर्ट करेंगे ना हम इसके ऊपर बात करेंगे। ये एक वाहिद बंदी थी जो जाके उसके सपोर्ट में बात कर रही थी कि छोड़ दो उसको, कुछ मत बोलो, अगर कि वो नहीं बताना चाहती है तो उसको छोड़ दो, उसके साथ में बहुत बुरा हुआ है, ये फुल उसको सिंपत्ति दे रही थी। पूरे वाईटी पे कोई अगर फसादन को सपोर्ट कर रहा था ना तो एक ये वाहिद बंदी थी और बोल रही थी उसको जीने दो, उसको उसकी व्लॉगिंग करने दो, छोड़ दो छोड़ दो, अगर नहीं बताना चाहती है तो ना बताए, वो रिस्पेक्ट रख रही है, वो ये कर रही है, वो वो कर रही है, इस तरह से ये उसको प्रोटेक्ट कर रही थी। और आप लोग खुद सोचो, ये बोलती है कि मैं न्यूट्रल हूँ और मैं दोनों बहनों के ऊपर बात करती हूँ। तो जब ये इतना बताती है कि मेरे पास में ये है, मेरे पास में छः छः घंटे की वॉइस है, ऐसा है वैसा है, तो ये क्यों नहीं निकालती है? हाँ, और इसने क्या बोली कि मेरी कभी दोस्ती नहीं थी पिटारा से। अच्छा, तुम्हारी दोस्ती नहीं थी, आई वही वो मस्जिद नबी में जाके जब उसके खिलाफ तुम रिएक्शन दे रही होती थी और वो जाके मस्जिद नबी में तुम्हारा पूरा नाम लेके तुम्हें मेंशन करके तुम्हारे लिए दुआ कर रही है, वहीं ऐसे ही है ना। कितना बड़ा इत्तेफाक है नहीं? और फिर तुम उसके साथ में शुरू से थी, ठीक हो गया, शुरू से तुम उसके साथ में थी, तुम्हारे पास में उसकी एक एक वॉइस है, सारा कुछ है, जिससे ये समझ में आता है कि वो तुम्हारे खिलाफ कभी भी नहीं जाएंगी, ठीक हो गया। ना ही वो तुम्हारे पे केस करेंगी, ना ही वो तुम्हारे ऊपर कोई वीडियो बनाती है, ना ही तुम्हें कोई टॉन्ट करती है, कुछ भी नहीं बोलती है वो तुम्हें पिटारा। फिर यहाँ से साफ नज़र आता है कि तुम उसकी सपोर्टर हो। हो गई बात। जब भी कोई भी बात पिटारा की निकल के आती है, चाहे वो बच्चा पटकने वाली बात हो, चाहे वो कौसर के लिए बैठ के जो लेक्चर दे रही होती है वो बात हो, कोई भी बात हो, ये बोलती है इसको छोड़ो, उसको छोड़ो, दफा करो उसको, वो तो है ही गंदी ना, उसके ऊपर तो बात ही क्या करनी थी, क्या करनी, वो तो पहले से ही एक्सपोज हो चुकी है, उसको छोड़ो, दफा करो। नैनो को देखो, नैनो को देखो, नैनो क्या कर रही है वो देखो, सलमा को, सलमा को देखो, बड़ी बाजी को देखो, इस्लाम को गंदा कर रही है, ये कर रही है, वो कर रही है, मतलब कि मुद्दा कुछ भी हो घूम फिर के जाता वो सिर्फ वही दो बंदियों के ऊपर है, जो कि साफ नज़र आता है, साफ दिखता है कि तुम उनकी हेटर हो, तुम पिटारा के लिए काम कर रही हो और तुम पिटारा को प्रोटेक्ट कर रही हो। ये मैं नहीं बोल रही हूँ, ये तुम्हारी बातों से साफ नज़र आता है। अब तुम बोलोगी मैं तुम्हारे अगेंस्ट चले गई, तो नहीं, जो दिखेगा मैं वो बोलूँगी, ठीक हो गया। और मैं वही बोल रही हूँ जो दिख रहा है। मैं आप लोगों को एक क्लिप लगा के दूंगी एस रिएक्शन के ऊपर, आप लोग जाके वो क्लिप सुनना, इसने वहाँ पे क्या बोली, ठीक है। ये खुल्लम खुल्ला बोल रही है मैं सलमा के खिलाफ हूँ, मैं उसके खिलाफ बोलने के लिए आती हूँ। ये साफ मुंह से कबूल करती है कि ये सिर्फ और सिर्फ सलमा के खिलाफ है, ये उसकी हेटर है। और मुझे तो लगता है ये सऊदी भी गई थी ना, तो पिटारा ने ही भेजी थी ताकि ये एक गवाह बन जाए, वहाँ से आने के बाद में ये ऐसी कोई गवाही दे कि मैं वहाँ गई थी तो मैंने ये देखी, तो मैंने वो देखी, तो मैंने ये की, मैंने वो की, और सलमा को झूठा साबित करे, जो कि वही हो भी रहा है, वही हुआ है। वहाँ से आने के बाद में ये बंदी ने सेम वही की कि मैंने आंखों से देख के आई, दोनों में बहुत प्यार है, दोनों बहुत अच्छे से है, मुझे ये बोले वो बोले, फिर मैं आके देख रही हूँ तो ये कस्में खा रही है, ये रो रही है, ये धो रही है। भाई तुम्हारे पास क्या प्रूफ है कि तुम्हारे सामने ये बोले वो बोले ये किए वो किए? हाँ प्रूफ लगाओ ना। दूसरों को बोलती है लगाओ बहन लगाओ, हमें भी देखना है, आवाम को भी सच्चाई पता चलना चाहिए, तो तुम क्यों नहीं लगाती हो प्रूफ? चाहे सलमा के हो चाहे पिटारा के हो, लगाओ ना, तुम क्यों नहीं लगाती हो? केस से मैं नहीं डरती, अब हम केस करेंगे, हमने बातें कर ली है, हमने ये कर लिया, हमने वो कर लिया, हम केस करेंगे केस करेंगे। करो ना, कब करोगे? अब केस वाली बात को ले लो। केस को लेके यही औरत है, वाहिद यही औरत है वाईटी पे जो केस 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 करके ना लोगों को डरा रही है, क्योंकि इसको एक काम मिला हुआ है कि तुम्हें ना लाइवों में जाके केस केस का ढंडोरा पीटो ताकि ना लोग डरे, लोगों के दिल में ना खौफ आए कि भाई ये तो केस करने लगी है, और नाम खुद का भी बीच में इसके लिए डाल रही है ताकि लोगों को शक ना हो कि पिटारा के लिए ये काम कर रही है। खुल के बोल रही हूँ आज, और देना है ना जवाब तो देना जरा मेरे को कि ये सब बातों के पीछे की सच्चाई क्या है। क्योंकि मैं आप लोगों को बताती हूँ, जब फसादन पिटारा इन लोगों को माफ़ी दिलाने वाली बात हुई थी तो वो जो नौशीन है उसने जाके सबसे पहले इसके ऊपर बात की थी, इसके साथ में बल्कि बा, इसके साथ बात की थी कि इस इस तरह का मामला है तो तुम प्लीज़ जाके वो जो जर्नलिस्ट है इसके साथ में बात करो और इनको है ना माफ़ी दिलवा दो, प्लीज़ तुम इतना कर दो। इसने क्या सोची कि देखो इसको दिमाग कितना है। अब इसने क्या सोची कि अगर के मैं अकेली जाऊंगी, मैं अकेली बात करूंगी और अकेला मेरा नाम आएगा तो मैं तो ट्रोल हो जाऊंगी, और मैं तो जो छुपी हुई आ, क्या बोलते हैं उसकी जो सपोर्टर हूँ, उसकी जो एजेंट हूँ, तो मैं पकड़ी जाऊंगी, है ना, पिटारा की एजेंट हूँ ना मैं, तो मैं पकड़ी जाऊंगी। तो मैं एक काम करती हूँ, मैं है ना एक काम करती हूँ, मैं जाके ना कुछ और बंदों का भी नाम ऐड करवाती हूँ जो कि पिटारा के हेटर बनते हैं, उनका भी नाम ऐड करवाती हूँ ताकि अगर धुलाई हो तो मेरी अकेले की ना हो और मैं पकड़ी ना जाऊँ कि मैं एजेंट हूँ। तो ये फिर भाग के गई रहमानी के पास में कि चलो हम दोनों मिल के बात करते हैं सलमा से, ए सॉरी वो जर्नलिस्ट से, और हम है ना इनको माफ़ी दिलवाते हैं। पूछो वो काम किसका था, परी सिर्फ और सिर्फ ये थी, ठीक है। बाद में इसने उसका नाम ज्वाइन करवाई, इसने बोली और भी लोगों का नाम लो, और मेरा नाम कहीं भी परी में नहीं आया हुआ था। जाके वो वीडियो समीरा की आज भी पड़ी है, आप लोग जाके सुनो वो क्या बोल रही है कि शबनम ने मुझे अप्रिशिएट की थी। अगर कि उसने मेरे को बोली थी कि मैंने इस्तिखारा की इन लोगों के बोलने के ऊपर, फिर मैंने ये फैसला ली और इनके बच्चों का सवाल था, ये था वो था, तो मैंने बोली आपने अच्छा फैसला लिए, अगर आप इस्तिखारा करके कर रहे हो तो फिर अप्रिशिएट ही करूँगी ना मैं। और जब एक फैसला हो चुका है, ले चुके हैं, माफ़ी दे चुके हैं, उसके बाद में अगर मेरे को बता रहे हैं तो मैं अगेंस्ट जाके भी मेरा क्या फ़ायदा है।
मैं वहाँ पे क्यों बोलूँ कि नहीं आपने गलत फैसला लिए, आप ये केस वापस से करो, क्या कर देती वो मेरे बोलने पे? नहीं, क्योंकि केस तो वापस हो चुका था और वो करवाया किसने था? इस बंदी ने करवाई थी और लोगों का नाम इसके लिए ऐड करवाई थी ताकि ये पकड़ी भी ना जाए और दूसरा गालियाँ सिर्फ और सिर्फ इसको ना पड़े और भी लोगों को पड़े। तो ये इसने गेम खेली थी वो टाइम पे, तो वही गेम अभी ये केस के लिए खेल रही है। ये जो रहमानी का नाम घुसेड़ रही है ना कि इसके और मेरे ऊपर केस हो रहा है, इसके और मेरे ऊपर केस हो रहा है, कहाँ है भाई वो केस? कौन से केस हो रहे? और ये चीज़ कि मैं बोलती तो नहीं हूँ, लेकिन देखो अगर मैं उसकी सपोर्टर होती तो क्या मेरे ऊपर केस होता? ये है इसका हथियार, लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाला, कि मैं इसकी सपोर्टर नहीं हूँ इसके लिए वो मेरे पे केस कर रही है। अभी तक के तो कोई केस नहीं की, जब ये मुद्दा पीक पे था तब तो कोई केस नहीं हुआ, अभी कौन सी वजह से केस होगा भाई तुम्हारे ऊपर? हाँ, केस के नाम से लोगों को बेवकूफ़ बना रही हो तुम, आके लोगों को डराने की कोशिश कर रही हो। पिटारा ने भेजी है तुमको बोल के कि जाओ केस के नाम पे लोगों को डराओ, लाइवों में बैठ बैठ के बातें करो कि पिटारा हमारे पे केस कर रही है। और ये बार केस नहीं हुआ ना तो मैं तुमसे पूछूंगी जरूर कि केस की कहाँ गई पुंगी जो तुम बजाते फिर रही थी। तो ये बार केस हो जाना चाहिए। बाकी एक चीज़ के ऊपर आप लोग और ध्यान दो, मैं आप लोगों को पॉइंट बताती हूँ कि ये है ना केस का नारा तब तलक के नहीं लगा रही थी जब तलक के रहमानी लाइवों में नहीं आ रही थी, ठीक है। रहमानी जैसे ही लाइवों में आना शुरू की ना, उसके दो तीन दिन के बाद से ना ये औरत ने केस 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 करना शुरू कर दी। किसको डरा रही है ये सोचो आप लोग, ये रहमानी को डरा रही है, ये और भी लोगों को डरा रही है जो इस्लामाबाद में है, जो पाकिस्तान में है, उन लोगों को डरा रही है। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी ये सब बातें, ये सब चालबाजियाँ समझ नहीं आती लोगों को? हाँ, घूम फिर के सलमा ने ये कर दी, सलमा ने वो कर दी, नैना ने ये कर दी, वो कर दी, उनके ख़ानदान वालों पे भी अगर बात आएंगी तो तुम बराबर से चीख चीख के बातें करती हो, टू एक्स की स्पीड के ऊपर तुम बोल लेती हो, लेकिन जहाँ बात पिटारा की आती है छोड़ो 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 छोड़ो, बात नहीं करनी, बात नहीं करनी। कैरेक्टर के ऊपर तो बिल्कुल बात नहीं करनी, लेकिन सलमा के कैरेक्टर के ऊपर तुम बराबर बात करती हो, नैना के कैरेक्टर पे तुम बराबर बात कर लेती हो। अगर न्यूट्रल हो तो फिर इक्वल रहो, दोनों के ऊपर उतनी बात करो, लेकिन नहीं, तुम्हारी बातें पिटारा के लिए निकलती ही नहीं है। अब बच्चों पे बात आती है तो तुम बराबर दोनों के बच्चों पे बात करती हो, वहीं पे बात अगर पिटारा के बच्चों पे आती है, नहीं नहीं छोड़ दो छोड़ दो सिस्टर, बच्चों पे नहीं बात करनी, छोड़ दो छोड़ दो, जिसके पैनल पे पूरा पूरा दिन लटके रहती है उसको तलक के ये बात करने नहीं देती है। और ये बात है ना सबको नजर आ रही है, सबको पता चल रहा है कि सच्चाई क्या है और झूठ क्या है, वो दिख रहा है। उसके बाद में आके ये बोलना नहीं नहीं मैं तो पिटारा के हेट में हूँ, मैं तो उसके अगेंस्ट हूँ। भाई पिटारा से ना कोई वाहिद बंदी जो दोस्ती में थी ना वो तुम थी, ठीक हो गया, तुम थी वो। और तुम बोलती हो मैं कभी कोई ग्रुप में नहीं थी, हमारे ग्रुप में तुम थी।
ठीक हो गया। तुम थी हमारे ग्रुप में और बहुत सारी बातें तुमने की थी कि मेरे पास में ये है, वो है, वो है, ज़रूरत पड़ेगी तो मैं दूंगी, मैं लगाऊंगी, हम इसको एक्सपोज करेंगे, इस तरह से तुमने बातें की थी। अब तुम पैनल पे चढ़ के कैसे बोल सकती हो कि मैंने तो कभी उसकी कोई चीज़ निकालनी ही नहीं थी, मैंने तो कोई ग्रुप में नहीं थी, मैंने तो कभी कोई ग्रुप ज्वाइन नहीं किया था। पता है तुमको, वो ग्रुप में जब तुम ज्वाइन हुई थी ना, तो मुझे तुम्हारे ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं था, क्योंकि तुमने जो पिटारा की एक वॉइस लीक की थी ना, वहाँ पे तुमने भरोसा ख़त्म कर दिया था, तो मुझे तो नहीं था भाई भरोसा। और उसके बाद में फिर तो वो ग्रुप ही ख़त्म हो गया था। तो तुम वहाँ पे भी आई थी ना, तो बातें लेने के लिए आई थी कि पिटारा के लिए क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। समझ आई? हमें सब समझता है। ऐसा नहीं है कि आज तुम्हारे ऊपर शक हो रहा है या आज तुम इस तरह से दिख रही हो या ऐसी हरकत कर रही हो, नहीं। जब वो मुद्दा आया था ना, तब भी तुम पिटारा को ही फेवर कर रही थी, तुम हेटर बन गई थी जानबूझ के उसको फेवर करने के लिए, देखने के लिए क्या हो रहा है, कहाँ हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये सारा कुछ तुम वो टाइम पे भी कर रही थी और आज भी तुम कर रही हो। बाकी तुम कितनी बड़ी हेटर हो ना पिटारा की, वो तुम्हारे मुंह से ही नजर आता है, तुम्हारी बातों से ही पता चलता है। अब सोचो जिस टाइम पे ये हेटर थी उस टाइम पे इसकी पिटारा से बात हो रही थी, तो ये बात आप लोग खुद सोचो ना भाई, तू हेटर होके तू उसके अगेंस्ट वीडियो डाले जा रही है और पीछे से तेरी बात भी हो रही है पिटारा से, इसका क्या मतलब होता है? हाँ कि हेटर तू सिर्फ और सिर्फ उसकी कन्वीनियंस के हिसाब से बनती है, तू उसका काम करने के लिए हेटर बनती है, जानबूझ के करती है तू। और तेरा गेम नहीं नजर आता, जिसके पैनल पे रहेंगी इसको बोलेंगी आपकी वजह से मेरे अंदर हिम्मत आई, आपने सच लेकर आया। जिसके पैनल पे रहेंगी ना उसको क्रेडिट देती है। इस तरह के मस्के पालिश करने की और लोगों को फुद्दू बनाने की क्या ज़रूरत है भाई? तुम्हें तुम्हारा सच बताना है या किसी का भी सच बताना है तो एक ही बात पे रहो ना और सच बताओ। ये सच बताना नहीं हुआ जो तुम पैनल पे चढ़ चढ़ के कर रही हो ना, ये सच बताना नहीं हुआ, ये अपना हेट निकालना हुआ। ये तुम चाहती हो कि सलमा एक्सपोज हो और पिटारा के ऊपर से वो टैग हटे, पिटारा को क्लीन चिट दिलवाना तुम चाहती हो। बहुत सारे लोग हैं जो न्यूट्रल हुए हैं, सच में हुए हैं, लेकिन तुम नहीं हुई हो न्यूट्रल। तुम पिटारा सपोर्टर थी, है और हमेशा तुम उसकी ही सपोर्टर रहोगी। इनडायरेक्टली तुम उसको सपोर्ट कर रही हो, तुम गेम खेल रही हो और ये सारा कुछ साफ नजर आ रहा है। ऐसा नहीं है कि मैं पीछे की कोई बातें लेकर आ रही हूँ, जो दिख रहा है ना मैं वही बोल रही हूँ। और ये मुझे नहीं, बहुत सारे लोगों को दिख रहा है, साफ नजर आ रहा है कि तुम पिटारा की एजेंट हो और तुम सलमा को डिफेम करने आ रही हो। बहुत सारे लोग देखो ऐसे भी है वहाँ पे ना, जो हक की बात करते हैं, सच की बात करते हैं कि एक ही चीज़ के ऊपर दोनों के ऊपर बातें करो, तीनों के ऊपर बातें करो, लेकिन नहीं, ये औरत है ना सिर्फ और सिर्फ करेंगी किसके ऊपर, पिटारा को छोड़ के पूरे खानदान के ऊपर और ख़ास करके नैना और सलमा के ऊपर।
अगर भाई तू हेटर है ना नैना की और सलमा की, बोलना खुल के मैं उनकी हेटर हूँ, मैं पिटारा की सपोर्टर नहीं हूँ, लेकिन हाँ मैं उनकी हेटर हूँ और मैं पिटारा को कुछ नहीं बोलना चाहती हूँ। पिटारा के टाइम पे तुझे लिहाज याद आ जाता है, क्यों पिटारा की चीज़ें नहीं लगा रही है? जब छः छः घंटे की वॉइस है तेरे पास में, तो वो क्या तूने ब्लैकमेल करने के लिए रखी हुई है? हमने तो ये भी सुना था कि तू पिटारा को ब्लैकमेल करती है उन वॉइस के थ्रू, और ये बात मैंने पहले भी बताई हूँ। तो क्यों होता है ये सब बातें, क्यों आती है? क्या करना है वो वॉइसों को रख के? अगर कि लोगों की आंखें खोलना है तो पिटारा की तरफ से नहीं खोलनी, उसकी चीज़ें नहीं आना चाहिए। तुम बोलती हो नहीं तुम्हें चैनल का भी बड़ा ये है, तो हम तो बोल ही नहीं रहे अपने चैनल पे लगाओ, बहुत सारे चैनल है वाईटी पे, उनको दो लगाने के लिए। तुमने बोला सलमा ने मेरे साथ ये की वो की वो की, चलो ठीक है हम मान लिए कि सारा कुछ की, लेकिन जब तुमसे ये बोला गया कि तुम ला के प्रूफ दे दो ताकि हम भी सलमा को एक्सपोज करें, लेकिन तुमने कुछ नहीं दिया। क्यों? क्योंकि कुछ था ही नहीं ना। क्यों ऐसा बोली समीरा ने कि तुम जाके उसकी नौकर से बातें ले रही थी? किस चीज़ की बातें ले रही थी भाई तुम? ऐसे ही बोल दी उसने, कुछ नहीं मिला उसको बोलने के लिए, सिर्फ यही बोल दी कि तुम जाके उसके नौकरों से बातें ले रही थी। तो गेम तो यहाँ पे तुम खेल रही हो ना कि दूसरे खेल रहे, और वो दिख रहा है, बुरा लगता है लगो, जितना चीखना है ना लाइवों में जाके चीख लेना, लेकिन इन सब बातों के है ना जवाब जरूर देना, क्योंकि ये सिर्फ मेरा और मेरा सवाल नहीं है, ये ऑडियंस का भी सवाल है, बहुत सारे न्यूट्रलों का भी सवाल है, जो कमेंट में आप लोगों को सुनते हैं ना उनका भी ये सवाल है। तो इन सब सवालों का जवाब है ना उनको देना बहुत ज़रूरी है, तो तुम दो। ऐसे तो तुम बोलती हो कि ये एरोगेंट है, वो घुस जाता है, वो गाली दे देता है, वो छोड़ता नहीं है, वो ऐसा है, इसकी ऐसी जबान वैसी जबान। अपने आप को चेक करो, जब तुम ऊपर बैठे रहती हो तुम्हारे खिलाफ कमेंट आता है तो तुम बोलती हो मैं ये कर दूंगी मैं वो कर दूंगी, लगाऊं क्या वो भी क्लिप कि तुम बैठ के लोगों को कैसे थ्रेट कर रही होती हो ऊपर, तो तुम दूसरों की जबानों के ऊपर कैसे जा सकती हो? तुम्हारी खुद की जबान देखो, तुम बोलती हो मैं गाली नहीं देती, मैं गलत बात नहीं करती, सब करती हो तुम लाइवों में घुस के, सब बातें करती हो, सब गालियां दे देती हो, फिर बोलती हो मैं नहीं देती हूँ, बोलो तो मैं प्रूफ लगाऊं, और कोई पीछे से नहीं लगाऊंगी, मैं जो लाइवों में पड़ी है ना चीज़ें वहीं से लगाऊंगी। कहाँ कहाँ पे तुमने गलत बातें की है, कहाँ पे तुम उसको सपोर्ट कर रही हो पिटारा को, कहाँ पे तुम लोगों के ऊपर चढ़ाइयाँ कर रही हो, कहाँ पे तुम कबूल की हो कि तुम पिटारा की सपोर्टर और सलमा की हेटर हो। तुम सिर्फ और सिर्फ सलमा को बोलने के लिए आती हो ताकि सलमा गलत साबित हो और पिटारा के ऊपर से वो टैग हटे। अब तुमको भेजी है पिटारा ने टैग हटाने के लिए, इतने लोग आके चले गए, उनसे ना हो, हो पाया तो तुम अपना बहुत ज़्यादा शार्प गेम जो माइंड गेम है वो चला रही हो। और मेरे से है ना बहुत सारे लोग एग्री करेंगे, क्योंकि जो दिख रहा है ना मैं वही बोल रही हूँ। बाकी आप लोग बोलो तो मैं वो सारे क्लिप भी लगा दूंगी ऐसे रिएक्शन के ऊपर, आप लोग जाके देख लेना कि मैं अपने दिल से नहीं कर रही हूँ बातें, जो मैंने देखी हूँ जो मैं सुनी हूँ मैं वही बातें कर रही हूँ। लोग भी मुझे क्लिप भेज रहे होते हैं, देखो ये यहाँ पे ये बोल रही है, देखो वहाँ पे वो बोल रही है, और ये जो इतना फसाद फैलता है ना उसके पीछे भी यही औरत है। न्यूट्रल तो और भी लोग हुए हैं, लेकिन उन लोग बराबर बातें करते हैं। पिटारा कुछ करेंगी तो डायरेक्ट उसके ऊपर लाइव लगती है, सलमा कुछ करेंगी डायरेक्ट उसके ऊपर लगती है।
ऐसा होता है, लोगों का दिखता है। लेकिन ये औरत है ना, ये कहीं पे भी घूम फिर के सिर्फ और सिर्फ सलमा के ऊपर, और उसके वीडियो में कुछ नहीं भी है ना तो भी ये कुछ ना कुछ तो निकाल ही लेती है, कुछ ना कुछ तो बोलने के लिए रहता ही है, तो वो सारी चीज़ें दिखती है। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।